ये है India First कम्युनिकेशन और आप देख रहे हैं पब्लिक फर्स्ट, सर्वदा भारती।
पाकिस्तान के बेकाबू हालात और लाहौर में हिंसा और आगजनी की खबरों के साथ नमस्कार, मैं हूं आशुतोष और आप देख रहे हैं पब्लिक फर्स्ट, सर्वदा भारतीय। पाकिस्तान में इमरान खान के अरेस्ट के बाद लगातार हालात बेकाबू हो रहे हैं और इमरान खान के खिलाफ लगातार जिस तरह से जो सत्तारूढ़ दल है वो एक के बाद एक साजिश रच रहा है, उसके खिलाफ अब आम जनता जो है वो खुलकर सामने आ गई है। और अरेस्टिंग के बाद लगातार पाकिस्तान में जिस तरह के हालात सामने आ रहे हैं उससे साफ तौर पर देखा जा सकता है कि अब आगजनी की जो घटना है वो लगातार बढ़ रही है। इस बीच इमरान खान को आठ दिन की रिमांड पर भेज दिया गया है। इस आठ दिन की रिमांड के दौरान पाकिस्तान के जो ये पूर्व प्रधानमंत्री हैं उन्हें एनएबी यानी कि नैब सेंटर पर रखा जाएगा। पाकिस्तान के सत्तारूढ़ दल का कहना है कि इमरान खान की जान को खतरा है, लिहाजा अब उन्हें सोच समझ के अदालत तक लेकर जाया जाएगा। और इस बीच पाकिस्तान से लगातार जो खबरें आ रही है, जो तस्वीरें आ रही हैं, वो हम आपको दिखाना चाहेंगे। जो तस्वीरें काफी यहाँ पर जो बेहद चौंकाने वाली है, बेहद हैरान कर देने वाली है और तमाम जगह यहाँ पर आगजनी हिंसा की जो तस्वीरें हैं वो लगातार सामने आ रही हैं। पाकिस्तान का लाहौर शहर पूरी तरह से जल रहा है और ताज़ा अपडेट ये भी है कि लाहौर में जो है लोगों ने फायरिंग भी करना शुरू कर दिया है और आगजनी की जो घटना है वो लगातार बढ़ती जा रही है। पीटीआई के जो कार्यकर्ता हैं उसे एक हज़ार से ज्यादा कार्यकर्ता जो हैं वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं। इसके अलावा पेशावर की हम बात करें, खैबर पख्तूनख्वा की हम बात करें, इस प्रोविंस की बात करें तो यहाँ पर फौज की तैनाती कर दी गई है। तो पाकिस्तान के चार सूबों में से दो सूबों में फौज की तैनाती कर दी गई है और अलग अलग जगह पाकिस्तानी रेंजर्स और पुलिस को भी सड़कों पर उतार दिया गया है। इस बीच तमाम स्कूल और कॉलेज में बंद कर दिया गया है, दो दिनों के लिए बंद की घोषणा कर दी गई है। पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। आपको ताजा अपडेट बता दें, पाकिस्तान में इंटरनेट सेवा पूरी तरह से बंद कर दिया गया है और अब ये जो हालात हैं वो पूरी तरह से बेकाबू होते जा रहे हैं। सबसे ज्यादा जो असर जो देखने को मिल रहा है वो खैबर पख्तूनख्वा इलाके में देखने को मिल रहा है, जो पाकिस्तान का वो इलाका है जहां पे पेशावर है और वहां पर रेडियो पाकिस्तान की इमारत में भी आग लगा दी गई है। इससे पहले हमने देखा था कि लाहौर में किस तरह से कोर कमांडर जो आर्मी के हैं उन्हें उनके जो घर हैं उसको जला दिया गया था, वहां पे लोग जो उतर आए थे और लगभग वही तस्वीर जो हमने कुछ समय पहले श्रीलंका में देखी थी, वैसी ही तस्वीर अब पाकिस्तान में भी देखने को मिल रही है और लोग आम आम जो है वो खुलकर सामने आ चुके हैं। और अब इमरान खान की गिरफ्तारी का विरोध पाकिस्तान की पूरी जो कहा जा सकता है कि फौज के लिए अब नासूर बन गया है। अब किस तरह से पाकिस्तानी आवाम को, जनता को समझाया जाए जो कि पहले से ही गरीबी, भुखमरी की तले दबी पड़ी है, महंगाई की तले दबी पड़ी है और उनका गुस्सा फूट गया। जो तस्वीर हम लगातार आपको दिखा रहे हैं किस तरह से पाकिस्तान में जो है हालात बेकाबू हो चुके हैं और यहाँ पर जो आम जनता है वो सामने तौर पर आ रही है। गिरफ्तारी की जो तस्वीर आप इस समय देखते हैं हमारी टीवी स्क्रीन पर, किस तरह से घसीट कर पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को लेकर जाया गया पाकिस्तान रेंजर्स के द्वारा, और इस घसीटने के इस विजुअल के बाद ही पाकिस्तान में जो हिंसा भड़क गई है, तमाम जगह पत्थरबाजी की घटनाएं सामने आ रही हैं और तमाम जो जो लोग हैं वो सड़कों पर उतर गए हैं, गाड़ियों में आग लगा दी गई है और ये तमाम जो गिरफ्तारी भी जो है कुछ भी जो है इनको रोक नहीं पा रही है। फायरिंग में अब आपको बता दें कि प्रदर्शनकारी की मौत भी हो गई, पेशावर में पुलिस के साथ भी हिंसक झड़प हो गई है। और आपको बता दें कि पीटीआई ने एक पूरा का पूरा कॉलाज भी, एक फोटोग्राफिक कॉलाज भी जारी किया, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी, जो कि इमरान खान की पार्टी है, उसमें अलग अलग जगह बताया गया कि किस तरह से हिंसा भड़की है। तो ये जो तस्वीरों के जरिए बताया जा रहा है कि देखिए हमारी जो ताकत है वो पाकिस्तान की जो आवाम की ताकत है और आवाम खुलकर सामने आए। ये बात भी बेहद दिलचस्प है कि ये पहली मर्तबा है पाकिस्तान में, इससे पहले भी सत्ता परिवर्तन होते रहे, लेकिन पहली मर्तबा है जब जनता यानी कि आवाम जो है वो खुलकर अपने हुक्मरान के साथ में खड़ी है। और इमरान खान जिस लगातार जिस तरह से उन्होंने एक मार्च, लॉन्ग मार्च निकाला तो उस वक्त भी काफी तादाद में जनता उनके साथ जुड़ी थी, आवाम उनके साथ जुड़े थे। इमरान खान चाहते थे कि कहीं ना कहीं जल्द से जल्द चुनाव हो, लेकिन ऐसा नहीं कराने के लिए ये पूरी की पूरी कवायद रची गई। इस बीच पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं जनरल कामिर बाजवा, उनका उनकी जगह मुनीर अली अलील जो है वो पाकिस्तान के नए जो प्रधानमंत्री बने और कहीं ना कहीं कहा, माफ कीजिएगा, नए सेना प्रमुख बने। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान में स्कूल कॉलेज को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। तस्वीरें आप दिखा रहे हैं हम लगातार पब्लिक फर्स्ट पर, और यहाँ पर लेकिन उसके बावजूद भी हिंसा जो है वो लगातार भड़कती जा रही है और पाकिस्तान में इंटरनेट सेवा को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। और इस बीच आपको बता दें कि पाकिस्तान के पंजाब में एक हज़ार से ज्यादा लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है, उसके बावजूद भी लगातार जो हिंसा में कोई कमी नहीं आ रही है। और तस्वीरें हम आपको लगातार दिखा रही है, उस वक्त की तस्वीर है जब पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था। तोशाखाना का केस के वजह से उनको गिरफ्तार किया गया। तोशाखाना की केस की वजह से वो अपने जो है उनकी गवाही होनी थी, वो अपने सुनवाई के लिए आए थे, लेकिन उसी दौरान पाकिस्तान रेंजर्स ने उनको अरेस्ट कर लिया। तोशाखाना केस यानी कि तोहफा, तोहफे को उन्होंने बेच दिया, काफी बेशकीमती तोहफे और पाकिस्तानी के रुपयों की तुलना में की जाए तो 60 अरब के ये तोहफे थे जिसे पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान पर बेचने के आरोप तय हो चुके हैं। और अब इसको लेकर ही तमाम जो सियासत गरमाई हुई है, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का भी एक बड़ा केस चल रहा है। तो इन केसेस में अगर उनको सजा होती है तो वो अगला चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, यानी कि चुनाव लड़ने के काबिल नहीं रहेंगे। और यही कहीं ना कहीं जो उनका विपक्षी है, जो सत्तारूढ़ दल है, वो ये चाहता है कि इमरान खान चुनाव लड़ने के काबिल ना बचे, जिससे ना रहेगा बांस न, न बजेगी बांसुरी। और यही वजह है कि पीटीआई जो है, जो कि तहरीक इंसाफ पाकिस्तान है, जो कि इमरान खान की पार्टी, वो चाहती है कि कहीं ना कहीं इमरान खान को जिस तरह से घेराबंदी की जा रही है उसके खिलाफ वो यहाँ पर मोर्चाबंदी लेकर खड़े हो चुके हैं, सड़कों पर उतर चुके हैं और जबरदस्त हिंसा से इस समय पाकिस्तान अब जूझ रहा है। आपको बता दें कि खुलकर फायरिंग हो रही है और चूंकि इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई तो बहुत ही छन छन कर, बहुत ही रुक रुक कर खबरें पाकिस्तान से आ रही है। ये अपने आप में अप्रत्याशित है, ये अपने आप में बेहद चौंकाने वाला है। ये जो तस्वीरें सामने आ रही हैं, अक्सर जो पाकिस्तान में जब भी सत्ता परिवर्तन होता है तो किसी भी जो उनका अरेस्ट कर दिया जाता है या फिर उनका जो मौजूदा प्रधान प्रधानमंत्री होते हैं या सेना प्रमुख रहते हैं, उन्हें देश छोड़ के चले जाते हैं, मोस्टली लंदन चले जाते हैं, उसके बाद पीछे से सत्ता परिवर्तन हो जाता है, तख्ता पलट हो जाता है। लेकिन इस बार जो जो तस्वीरें सामने आ रही हैं उसमें तशद्दुद सामने तौर तौर साफ तौर पर देखा जा सकता है, प्रदर्शन साफ तौर पर देखा जा सकता है। और इसी प्रदर्शन के चलते कहा जा सकता है कि अभी और बड़ी खबर आ रही है, सुप्रीम कोर्ट के ठीक बाहर फवाद खान भी मौजूद हैं, जो कि तहरीक इंसाफ पार्टी के बड़े जो है नुमाइंदे रहे हैं। उन्हें उनको भी कहना है कि मेरी भी कभी गिरफ्तारी हो सकती है। आपको ताज़ा अपडेट ये भी बता दें कि शाह अहमद कुरैशी, जो कि पाकिस्तान के पूर्व प्रधान पूर्व विदेश मंत्री रह चुके हैं, उन्हें भी अरेस्ट किया जा चुका है। इसके अलावा फवाद अली को भी अरेस्ट किए जाने की उनको आशंका नजर आ रही है। तो ये तमाम जो, इसके अलावा उमर अली भी जो है, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के बड़े नेता हैं, उनकी भी गिरफ्तारी हो चुकी है। तो लगातार तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के जो तमाम जो बड़े नेता हैं उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। इस बीच सोशल और इंटरनेट मीडिया पे जो चंचन के जो खबर आ रही है उसके मुताबिक इमरान खान की उन तस्वीरों को भी देखा जा रहा है जिसमें उनको अरेस्टिंग के बाद लाया गया था, और हालांकि इसकी पुष्टि नहीं किया जा सकती है, लेकिन ये कहा जा सकता है कि पूरी तरह से यहाँ पर अब हालात अब बेकाबू होते जा रहे हैं। और इस बीच परमाणु जो ठिकाने हैं, न्यूक्लियर वेपन जहाँ पे रखे जाते हैं, वहां पर कमांडो की तैनाती कर दी गई है। जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि पाकिस्तान में किस तरह से इस बात को लेकर इस अटकलें लगाई जा रही थी कि पाकिस्तान कहीं ना कहीं यूक्रेन को अपने परमाणु बम बेच सकता है, क्योंकि इस समय भिखारी मुल्क है पाकिस्तान, पैसे पैसे का मोहताज है, वो कुछ भी गंदी हरकत कर सकता है, और इस बात की अटकलें लगाई जा रही थी। लेकिन फिलहाल कमांडो की तैनाती कर दी गई है। अब देखना यह होगा कि कब तक ये जो कमांडो हैं वो आतंकवादियों के हाथों से अपने जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, जो न्यूक्लियर हथियार हैं, उसको बचा पाएंगे, क्योंकि इस तरह में हालात पूरी तरह से बेकाबू हो चुके हैं और पाकिस्तान में गृह युद्ध जैसे हालात हैं। बलूचिस्तान की बात करें, सिंध की बात करें, खैबर पख्तूनख्वा की बात करें, लाहौर की बात करें, सिंध की बात करें, कराची की बात करें, पाकिस्तान का ऐसा कोई शहर नहीं है, पेशावर से लेकर तमाम जैसे कोई शहर नहीं बाकी बचे हैं जहां पर हिंसा की खबरें नहीं आ रही हो। और जितना यह अनुमान लगाया जा रहा था कि शायद एक दो कुछ घंटों बाद ये जो है पूरी तरह से शांत हो जाएगा, इस अनुमान में पूरी तरह से वहां की फौज, वहां की हुकूमत यहां पर पूरी तरह से नाकाबिल साबित हुई है। और यहाँ पाकिस्तान में जिस तरह से यहाँ पर जो हालात हैं उससे साफ तौर पर देखा जा सकता है कि अब हालात और लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। और इस समय आपको बता दें कि पाकिस्तान के जो पूर्व मंत्री रह चुके हैं फवाद चौधरी, उन्होंने भी कहा है कि उन्हें भी गिरफ्तार किया जा सकता है। वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद हैं और लगातार उनको अपनी गिरफ्तारी की आशंका नजर आ रही है, क्योंकि अब ये माना जा रहा है कि फौज जो है वो एक एक करके तमाम जो पीटीआई के जो नेता हैं उनको अरेस्ट कर लेंगे, जिससे वो कहीं ना कहीं जल्द से जल्द जल्द से जल्द इस हालातों को काबू में लाना चाहते हैं कि अगर नेतृत्व हट जाएगा, अगर उनके नुमाइंदगी हट जाएगी तो शायद आम लोग जो हैं वो जो सड़कों पर उतर आए हैं वो शायद वापस लौटें। लेकिन जो तस्वीर आ रही है वो बेहद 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 चौंकाने वाली है। पाकिस्तान के तमाम वो फौजी हुक्मरान, जो फौज के जो जनरल रहे हैं, फौज के जो ब्रिगेडियर रहे हैं, जिनसे खौफ पाती है पाकिस्तानी जनता, उनके घरों में घुसकर उनके घरों को आग लगाई जा रही है। आपको ये बात भी बता दें कि पाकिस्तान के मौजूदा प्रधानमंत्री वजीर आजम जो हैं शहबाज शरीफ, उनके सरकारी मकान में भी आग लगा दी गई। तो आप देख सकते हैं कितना गुस्सा है यहाँ पर आम जनता में, और वो कह रहे हैं कि हमारे कप्तान को बाहर निकालो, हमारे कप्तान को छोड़ दो। लेकिन कहीं ना कहीं अब देखा जा सकता है कि जिन हालातों को हमने श्रीलंका में देखा था, मैं बार बार आपको अंडरलाइन करके बता रहा हूँ, जिन हालातों को हमने श्रीलंका में देखा था, जो हरकतें हमने श्रीलंका में देखी थी, वहाँ की जनता जो थी वो काफ़ी वहाँ पर परेशान थी, वही हालात यहाँ पर साफ तौर पर देखी जा रही है पाकिस्तान की जनता। और इस तरह का एंटिसिपेशन लगा दिया गया था कि जिस तरह से पाकिस्तान आर्थिक तंगी के हालातों से गुजर रहा है, पैसे पैसे को मोहताज हुए हैं, रमजान के पाक महीने में भी पाकिस्तान की जो आवाम है उसको आटे आटे के लिए मोहताज होना पड़ा। उसकी वजह से देख सकते हैं कि साफ तौर पर तस्वीरें अब बता कर रही हैं कि पाकिस्तान अब अपनी बर्बादी के उस मकाम तक पहुंच चुका है जहां से उसका वापस बच पाना नामुमकिन नजर आ रहा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, पत्थरबाजी, जो पत्थरबाजी ये पाकिस्तान जो कभी कश्मीर में कराया करता था, वो पत्थरबाजी अब पाकिस्तान में खुद हो रही है। जो गोलीबारी पाकिस्तान हिंदुस्तान में कराया करता था भाड़े के टट्टुओं को बेच के, वो गोलीबारी अब उसके हर एक शहर में हो रही है। जो आगजनी पाकिस्तान के वो आतंकवादी जो हिंदुस्तान के मंदिरों के बाहर बम विस्फोट करते थे, कभी कभी साइकिल बम विस्फोट करते थे, कभी टिफिन बम विस्फोट करते थे, अब एक से बढ़कर एक बम वहीं पे ही made in Pakistan and blast in Pakistan वो यहां पर हो रहा है। साफ तौर पर देख सकते हैं कि पाकिस्तान अब अपने उसी जाल में खुद फंसता हुआ नजर आ रहा है जिस जाल को वो दूसरों के लिए बुना करता था। पाकिस्तान आज उसी आग में जल रहा है जिस आग में वो अपने दूसरे जो पड़ोसी देश हैं उन्हें झुलसाए करता था। आज पाकिस्तान उसी गरीबी से जूझ रहा है जिस पाकिस्तान कहीं ना कहीं दूसरे जो गरीबों की जो उनको यूज किया करता था। और अब पाकिस्तान में जिस तरह के हालात दिख रहे हैं इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद, साफ तौर पर देखा जा सकता है कि हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। और अब ये इस तरह की अटकलें लगाई जा रही है कि क्या पाकिस्तान वाकई में अब अपने अस्तित्व को बचा पाने में कामयाब रह पाएगा, क्योंकि जिस तरह से वहां पर अटकलें लगाई जा रही हैं बलूचिस्तान में, जिस तरह से बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी एक बार फिर बड़ा मोर्चा खोल चुकी है और पाकिस्तान में जिस तरह से लगातार हालात बद से बदतर हो रहे हैं, तो उसको लेकर अटकलें लगाई जा रही है कि बहुत मुमकिन है कि बहुत जल्दी पाकिस्तान का जो सिंध प्रांत है वो सिंधु देश बन सकता है, पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान जो है वो अलग मुल्क बन सकता है। खैबर पख्तूनख्वा को लेकर लगातार जो अफगानिस्तान में जो नई जो तालिबानी सरकार आई वो दावा अपने ठोकती जा रही है और ले देकर जो पंजाब जो प्रांत बसता है जिसकी राजधानी लाहौर है, वहाँ पर भी जिस तो खुलेआम जिस तरह से फायरिंग हो रही है तो वहाँ पे हालात बेकाबू हो चुके हैं। और हम ये बता सकते हैं और हम बताना चाहेंगे हिंदुस्तान में उन पाक परस्त नेताओं को, हिंदुस्तान में उन पाक परस्त जनता को, हिंदुस्तान में उन पाक के पैरोकारों को देख लीजिए किस तरह का अंजाम होता है। बुरे काम का बुरा नतीजा। देखते रहिए पब्लिक फर्स्ट, सर्वदा भारतीय।